टूटने लगे हौसला तो ये याद रखना कि बिना मेहनत के कभी तख्तो ताज नहीं मिलते, और ढूंढ ही लेते हैं अंधेरों में रोशनी, और ढूंढ ही लेते हैं अंधेरों में रोशनी, क्योंकि जुगनू कभी रोशनी के मोहताज नहीं होते। नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त doctor Abhishek Srivastava, author, motivational speaker, student coach, और आज मैं काफी एक्साइटेड हूं। आज मैं बताऊंगा आज के इस वीडियो में I am feeling so excited to share an incredible story about an Indian जज who is an unsung hero of our nation. आज बात करूंगा गाय चराने वाला। कौन चराने वाला? गाय चराने वाला एक मामूली सा बालक कैसे बन गया जापान के लिए भगवान। क्या कहा मैंने? कैसे बन गया जापान के लिए भगवान। वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, जबरदस्त केस स्टडी देने वाला हूं आज के वीडियो में, और आज के इस वीडियो में आपको लर्निंग जो मिलेगी काफी पावरफुल मिलेगी, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। और हां, चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बहुत मेहनत लगती है। जी हां, वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, एक बालक बंगाल का, कहां का? बंगाल स्टेट का एक बालक, वो क्या कर रहा था, सरकारी स्कूल के बगल में एक घास का ढेरा था, घास का बागीचा था। वहां वो बालक क्या किया कि अपने गाय को चराने आता था, अपने गाय को चराने आता था। और देखिए होता क्या है, उस बालक की मां हाउसमेड का काम करती थी, उस बालक की मां गाय भैंस की देखभाल किया करती थी, और वो बालक सरकारी स्कूल के बगल में खड़ा होकर डेली एक तरफ गाय चरती थी और दूसरी तरफ वो अपने आप को एजुकेट कर रहा होता था अनकॉन्शियसली। आप पूछोगे कैसे? मैं बताता हूं। स्कूल में पढ़ाई हो रही थी और स्कूल के गेट के पास वह खड़ा होकर, तो कभी खिड़की के पास खड़ा होकर स्कूल के टीचर से नॉलेज ले लिया करता था। एक दिन ऐसा हुआ कि स्कूल इंस्पेक्टर आए और स्कूल इंस्पेक्टर आके बच्चों से सवाल पूछा और बाहर से आंसर आई, क्लास में से कोई जवाब नहीं दिया, और आंसर कहां से आया? बाहर से आया। और बाहर से जब आंसर आया तो स्कूल इंस्पेक्टर साहब ने इंक्वायरी की तो पता चला कि एक बालक वही जो गाय चराता था, वही बालक जो गाय चराता था, उसने बहुत अच्छे से आंसर दिया। तब जाकर उस बच्चे की एजुकेशन को उस स्कूल इंस्पेक्टर और स्टेट ने क्या किया, स्पॉन्सर किया, उस बच्चे को स्कॉलरशिप मिली और वो बच्चा डिस्ट्रिक्ट टॉपर बन गया। <laughs> क्या बन गया? District topper. नाम बता दूं, उस बच्चे का नाम हुआ डॉक्टर radha vinod pal. एक बार फिर से सुनिए, डॉक्टर radha vinod pal, ये उस बच्चे का नाम था। कहानी को आगे ले चलते हैं। देखिए, ये डॉक्टर radha vinod pal काफी फार साइटेड थे, काफी डेप्थ था इनके पास और काफी लेबोरियस थे। जैसा कि मैंने बताया कि डिस्ट्रिक्ट टॉपर तो ये हुए ही और इनकी एजुकेशन स्कॉलरशिप पर ही चली। उसके बाद क्या हुआ कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब समाप्त हुआ 1948 में, तब के जापान के प्राइम मिनिस्टर थे तोजो।
और तोजो साहब और उनके 28 मंत्रीगण पे यह आरोप था कि they had committed heinous crimes against peace. Japan के तब के प्रधानमंत्री तोजो जी और उनके पूरे के पूरे 28 मंत्रीगण पर यह आरोप लगा हुआ था। और आरोप क्या लगा था कि उनकी वजह से विश्व शांति भंग हुई है। और दुनिया भर से बहुत रिनाउंड और नामचीन जजेज एक जगह एकत्रित हुए और तब जापान में बहुत बड़ा मुकदमा चल रहा था। पूरी दुनिया के इंटरनेशनल जजेस अंडर वन फोरम वो लोग उपस्थित थे। और मुकदमा क्या था? प्रधानमंत्री जापान के तब के तोजो जी और उनके 28 मिनिस्टर्स के अगेंस्ट मुकदमा था। और जितने भी वहां जजेस थे उन सभी जजेस को लगा कि तोजो साहब और उनके मंत्रीगण ने अन्याय किया है, they have committed heinous crimes against peace, और उन्हें क्लास ए का अपराधी, क्लास ए का अपराधी मतलब डेथ पनिशमेंट, कैपिटल पनिशमेंट घोषित कर दिया गया। तभी जी हां, तभी वहां पर एक जज जो कि इंडिया से था, जिसका नाम था डॉक्टर radha binod pal, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक बार में चीखते हुए चिल्लाते हुए कहा not guilty, and the entire assembly was dissolved. सारा असेंबली वहां डिसॉल्व हो गया फॉर फ्यू सेकंड्स। सभी जजेस ने सोचा, सभी लोग एक स्वर में बोल रहे हैं गिल्टी गिल्टी गिल्टी, और ये कौन सा एक इकलौता भारतीय है जिसने सभी जजेस के खिलाफ not guilty का अनाउंसमेंट किया। सभी लोग हैरान हो गए, ये कौन सा इंसान है, ये कौन सा भारतीय है, ये भारत का कौन सा जज है जो पूरी दुनिया के जजेस के खिलाफ आर्गुमेंट कर रहा है। और जानते हैं 1232, 1 2 3 2, 1232 पेजेस के जजमेंट में इन्होंने प्रूव किया कि ये क्लास ए के अपराधी नहीं है और जो बॉम्ब गिरा है, एटॉमिक बॉम्ब हिरोशिमा और नागासाकी में, उसमें तोजो जी का गलती तो है, लेकिन साथ साथ अमेरिका की गलती को भी उन्होंने सिद्ध किया। आप जानते हैं नतीजा यह हुआ कि उनके जजमेंट को मद्देनजर रखते हुए फैसला हुआ और जो क्लास ए के अपराधी जिन्हें डेथ सेंटेंस मिलना चाहिए था, जिन्हें कैपिटल पनिशमेंट मिलना चाहिए था, बाकी दुनिया भर के जजेस के द्वारा उनको एक भारतीय जज ने बचा लिया, क्लास बी डिक्लेयर किया गया। दोस्तों, साथियों, भारत का यह बाशिंदा डॉक्टर radha vinod pal, जो कि गाय चराता था, जिसके पास ना रिसोर्सेज था, जिसके पास ना पैसे थे, जिसके पास कोई सपोर्ट नहीं था, उस बच्चे ने कैसे यह सफर को तय किया। ऐसे सफर को नॉलेज, इंटेलिजेंस और विजडम के बल पर आगे ले जाए। दोस्तों, भारत का यह गाय चराने वाला आदमी कैसे बन गया इंटरनेशनल लेवल का टॉप क्लास का जज। डॉक्टर radha vinod pal जी के पास ना कोई रिसोर्सेज था, ना फैमिली का बहुत बड़ा इनकम था, न इनके फादर और मदर बहुत इन्फ्लुएंशियल फैमिली से बिलोंग करते थे। He was just a part and parcel of a lower class family. देखिए, थोड़ा इनके एकेडमिक क्वालिफिकेशन पर अगर हम लोग नजर डालें तो इन्होंने लॉ में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा से इन्होंने एमएससी किया। वापस ये अपने आप को ट्रेन करते गए और इन्होंने गजब का एक्यूमेन दिखाया, अपना स्किल दिखाया in the field of law. He drafted the Indian Income Tax Act of 1922। आपको बता दें, जापान सरकार ने इन्हें जापान का सर्वोच्च सम्मान दिया है और जापान में there are several roads by his name. Japan में इनके नाम से एक म्यूजियम भी है और जापान का जो हाई कोर्ट है, जो सुप्रीम कोर्ट है, उसके सामने इनकी एक स्टैचू भी है। जापान में अगर कोई लॉ कर रहा है तो डॉक्टर radha vinod pal के केस स्टडी को, उनके लाइफ को, उनके लॉजिक्स को, उनके विजडम को, उनके आर्गुमेंट को लॉ कॉलेजेस में पढ़ना ही पढ़ना है। Doctor Radha Vinod Pal is the author of many books related to law. University of Calcutta में ये बतौर वाइस चांसलर के पद पर भी रह चुके हैं। दोस्तों, साथियों, कैसी लगी radha vinod pal की कहानी? और हां, कहते हैं ना कि संघर्ष और तकलीफ तो जिंदगी का भाग है और radha vinod pal जी के जीवन में काफी संघर्ष रहा। एक गाय चराने वाला से लेकर एक महानतम वकील और जज के बीच में शुमार होना, ये एक साधारण बात नहीं है दोस्तों। सो न संघर्ष न तकलीफ तो क्या मजा है जीने में, न संघर्ष न तकलीफ तो क्या मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान भी थम जाते हैं अगर आग लगी हो सीने में।